गुद बॉर्निंग डियर इस्टुडेंट मैं विक्रम सेर पीडियेस के आनलाइंग ग्रूप में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं हिंदी आज हम इसका शेकेंड पायर पढ़ेंगे उस दिन आम लोगों ने पढ़ा था रस रस में आपको अस्थाही भाव तक पढ़ा दिया अधा हाज हम सबसे पहले चर्चा करेंगे विभाव कि इस पर चरचा करेंगे एं मोजे लिए विभाव शंचारी बहाव सभी हम और शंचारी भाव पर आज हमको चरचाए करने है तो विभाव की परिभासा यह है कि अस्थाई भाव के कारण को ही अस्थाई भाव के कारण को ही विभाव कहते हैं कि या कहते हैं अस्थाई भाव के कारण को ही विभाव कहते हैं अर्था अस्थाई भाव के उत्वन होने का जो कारण होता है उसे ही हम लोग विभाव कहते हैं क्या कहते हैं विभाव अस्थाई भाव के कारण को ही विभाव कहते हैं कि अस्थाई भाव के कारण को ही विभाव करते हैं विभाव मुख्रता दो प्रकार के बताए गयते जो सबसे मारा पहला होता है वो होता है आलंबन विभाव कि हमारह सबसे पहला भाव क्या है आलंबन विभाव मांतिओ सबसाइसी क्या है तो आलंबनविभाव का अर्थ्य होता है कि जिसे जिस्य व्यक्तिया वस्तु को देखकर मन में अस्थाई भाव जागरित होता है उसे हम लोग आलंबल मिभाव कहते हैं उसे हम ब्यक्तिया वस्तू को देखकर अस्थाई हाऊ जागरित होता है अब से आलंबन विभाव करते हैं कर देखकर अस्थाई हाउ जागरित होता है उसे हम लोग क्या करते हैं आलंबन विभाव क्या करते हैं आलंबन विभाव अब अगली बात हमारी चर्चा चलनी है उद्दीपन विभाव कौन सा विभाव उद्दीपन विभाव की परिभासा क्या है आलंबन विभाव द्वारा उत्पन वेभाव जो अस्थाई भावों को उत्दीप्त करते हैं उत्दीप्त करते हैं जो क्या करते हैं अस्थाई भावों को उत्दीप्त करते हैं उन्हें उत्दीपन विभाव कहा जाता है अर्थात आलंबन विभाव द्वारा जागरित या फिर्वेभाव जो आलंबन विभाव को कि विभाव जो आलंबन विभाव के द्वारा कि जागरित होते हैं कि उन्ती पन्वाव खराते हैं कि आलंबन विभाव के द्वारा कि जागरित होना यहीं किसकी द्वारा जागरित होता है आलंबन विभाव के द्वारा जागरित होता है उसको हम लोग क्या करते हैं जैसे उदारण लोग लिख सकते हैं बाउने के वरण में बाउने के वरण में बाउने का अटपटी चटपटी करना सब्सक्राइब क्या किया द्पाइब हो कि जिसके अंदर बता देता है जाधने करता है कि हमारे अंदर गया कि अ तंदेपण में बॉभाव किया दाए और अग्रे बात हम लोग करेंगे अनुभावोर कि क्या करेंगे अनुभाव हां अनुभाव कि अस्थाई भाव के जाग्रित होने पर कि क्या करने पर अस्थाई भाव के जाग्रित होने पर कि अस्थाई भाव के जाग्रित होने पर अस्थाई के मर में या कि अस्थाई में होने वादी आस्थाई में होने वादी स्वाभावी क्रियाओं को अनुखाव करते हैं क्या कहते हैं आस्तराय में होने वाली स्वाधाविक प्रियाओं को अनुभाव कहते हैं उसी क्या कहते हैं अनुभाव कहते हैं इसका उधारा नोग देखेंगे जैसे डर के मारे काप जाना आखे लाल हो जाना हक्का वक्का हो जाना यह सारी कैसी क्रिया है अनुभाव है यह सभी क्या है अनुभाव है जिसे ब्यक्ति अपने हिर्दय में उत्पन अस्थाई भाव को बाएं चेश्ठाओं के माध्यम से क्या करता है प्रकट करता है हां इसमें थोड़ा सा अबवाद भी है कि अगर हिर्दय में चेश्ठाएं या पिर यह सारी क्रियाएं मौसम की वज़ा से हो र हो जाता है तो यहां पर अनुभाव है लिकिन अगर वो गर्मी में पसीशितर है कर्मी की वज़ाओं है नहीं मह एंड़ जाएगा बसात में को प्रकट हो रहे हैं तो आप माले जिएगा कि इसमें फिर ये क्रिया का यह अनुभाव की अंतरगत नहीं आएंगे कि अगरी बाद हम लोग करें कि संचारी भाव की किस भाव की संचारी भाव की यह रसका सबसे अंति मंग है कि सहर्दाय किहर्दाय नुद्पन पन आइस्थिर मदोविकारों को कि संचारी भाव करें कि क्या करते हैं कि सहर्दाय कि हर्दाय नुद्पन आइस्थिर मदोविकारों को अर्थात यह ज्यादा देख तक इस्थिर रही रहते यह पानी की बुल्बुलों की भाति कि बनते रहते हैं फूरते रहते हैं यह च्छण भर के लिए आते हैं जैसे पूरा रोल हमको अलब करना है लेकिन उसके बीच में कहीं कहीं पर कुछ समय के लिए यह क्रिया का लाब होते हैं तो इनको क्या बोला जाता है कि संचारी भाव बोला जाता है क्या बोला जाता है संचारी भाव बोला जाता है यह रसके अस्थाई भाव के जागरित होने पर ही हमारे हिर्दय में कुछ छण के लिए कुछ समय के लिए कुछ मिनट के लिए आता है इसलिए हमारे कव्यों ने कहा कि यह पानी के बुल्गुलों की भाते हिर्दय में कि अपन्ते रहते हैं और बिगरते रहते हैं रोख समांश गए रसके चाइल मोगरन अच्छी तरीके से पढ़्डिया अनुभाओ स्वरी अस्थाई भाओ विभाओ, उनुभाओ, संचारी भाओ, चारो भाव को हम लोग ने अच्छी तरीक्यों से पढ़ लिया, अब इस वीडियो में अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है, तो आप हमारे वार्षप नमबर 888-59-655 पर वार्षप करके अपनी समस्या का समधान करा सकते हैं, थैंक्यू